अब तक की बेस्ट मेमोरी तो किसान मेला ही है।
यूनिवर्सिटी की तो ये यूनिवर्सिटी पूरी इंडिया में अभी आ, सबसे टॉप में है।
किसानी नहीं, मैं खुद बैल चलाया हूँ, खुद फावड़ा कुदाल चलाया हूँ और किसानी से मुझे ज़मीनी स्तर पर लगाव था।
पहाड़ में ना एक हवा सा नहीं है थोड़ा कि जैसे हल्द्वानी साइड भी कोचिंग सेंटर्स खुलते हैं कि पंतनगर में एडमिशन के लिए आप आइए, ये क्लियर कराएंगे, तो थोड़ा वो भी था दिमाग में।
लेकिन एक है कि जो
विचारों को प्लान हो रहा है ना, वो बड़ी बात है कि वो नहीं होना चाहिए पहाड़ से, मतलब जो सारी जनता नीचे को आ गई, क्योंकि यहाँ भी तो दबाव बढ़ रहा है ना।
यूनिवर्सिटी में विद्यार्थी का पढ़ने का एक बहुत महत्वपूर्ण पॉइंट है, उसको डायरेक्शन और रिसोर्सेज। हमें देखने वाले हमारे सभी साथी भाइयों से मेरा नमस्कार एवं सादर प्रणाम। ये हमारे भैया हैं, इनका किसान चैनल, इनका चैनल है किसान ऑफ इंडिया। तो इसको आप लोग खूब देखिए, एंजॉय करिए और लाइक कमेंट एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें प्लीज़। आप लोगों से एक विनम्र निवेदन है कि ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर कमेंट्स करें, भैया के चैनल को देखें, ठीक है, धन्यवाद।
किसानों के डिजिटल अड्डा किसान ऑफ इंडिया में आपका स्वागत है। तो अभी हम यहाँ के एग्रीकल्चर स्टूडेंट्स की जो पंतनगर कृषि मेला लग रहा है, वहाँ पे जो GBPUAT university के जो स्टूडेंट्स हैं उनके साथ बैठे थे एक चाय पे चर्चा पे। तो अब जानते हैं कि उनका यहाँ पे कैसे उनकी जो ये पूरी जर्नी रही है, जो कुछ हमारे साथ बीएससी के भी स्टूडेंट है, कुछ एमएससी के भी स्टूडेंट है, कुछ पीएचडी भी कर रहे हैं, तो उनके कैसे यहाँ पे जर्नी रहती है और एग्रीकल्चर से जुड़ी कुछ हम चाय पे चर्चा करते हैं और उनसे जानते हैं। पहला क्वेश्चन सबसे ओपन ही है कि आपकी सबसे पंतनगर में बेस्ट मेमोरी अभी तक क्या रही है?
स्टार्टिंग का फेज़ ना कोरोना के बाद जो थर्ड वेव आने से पहले दस दिन के लिए कॉलेज खुला था, तो दस दिन आपस में अच्छी बॉन्डिंग बन गई थी। फिर सब घर गए तो फिर वही हो गया कि भाई ऑनलाइन ये सब, तो फिर मिस करने लग गए थे कॉलेज को। तो सही हुआ वो खुल गया और सारे अब एक साथ आके फिर से नई मेमोरीज क्रिएट कर रहे हैं, आगे जाके तो फिर याद होंगी सारी।
अब तक की बेस्ट मेमोरी तो किसान मेला ही है।
<laughs> लो, तो मतलब अभी तक ये है कि सीधे पॉइंट पे आ गए कि किसान मेला बेस्ट मेमोरी है। तो अब किसान मेले पे ही देखते हैं हम कि हमने यहाँ पे पूरी स्टॉल्स देख ली, आपने भी सबने पूरी स्टॉल्स देख ली होंगी। तो आपको मतलब क्या लग रहा है कि मतलब जो अभी तक दो साल से वैसे ही कोविड में मेरे को लगता है कि मेला ज़्यादातर इतने लोग नहीं आए होंगे, और तो अभी आप किस तरीके से देखते हैं कि एग्रीकल्चर डेवलपमेंट में पंतनगर यूनिवर्सिटी कितने ऊपर है जो और बाकी यूनिवर्सिटी से हम कंपैरिजन करें तो?
देखिए, वैसे तो कही जाए तो हरित क्रांति की शुरुआत ही यहीं से हुई थी। जो ग्रीन रेवोल्यूशन हमारा था वो यहीं पे हुआ था, जन्मस्थली भी उसकी यहीं पर ही है। अभी बस ये है हमारा कि जो एग्रीकल्चर के उसमें ये है कि बाकी कंपनीज वगैरह जो है एग्रीकल्चर के लिए आ रही हैं, वही बहुत कंपनीज आ रही हैं। बच्चों का प्लेसमेंट वगैरह भी इस बार बहुत अच्छे से हुआ है, दस दस लाख के ऊपर गए हैं पैकेजेस हमारे। तो एक तरह से मेन मोटिव ही हमारा यही होता है पढ़ने का कि हमें कंपनी अच्छी मिल जाए पढ़ने के बाद में, और जब पैकेज भी अच्छा मिल रहा है तो फिर ऑब्वियस सी बात है कि एग्रीकल्चर ऊपर जा ही रहा है।
तो आपने जब अब पैकेज की बात कर दी है तो मैं ये देखना चाहूँगा आप में से कि कौन ये चाहता है कि यहाँ से प्लेसमेंट उठाए और कौन ये सोचता है कि मैं यहाँ से अपना एक खुद का ही खेती किसानी में एक अपना स्टार्टअप रखूँ या एक एंटरप्रेन्योर बनूँ, या फिर कोई थर्ड एक और ऑप्शन है आपके पास कि आप यहीं पे ही परस्यू करना चाहते हैं कि आप यहीं पे ही एक प्रोफेसर बने या पहले आप असिस्टेंट प्रोफेसर बने और यहीं पे आप टीचिंग्स में जाएँ, तो कौन?
First of first of all मेरी प्रायोरिटी तो है कि एक सिक्योर जॉब हो, assistant professor even in government university या कोई प्राइवेट इंस्टीट्यूट मिले। उसके बाद मुझे अपना ऑर्गेनिक farming में मशरूम farming का काम स्टार्ट करना है। It will take time because मैं अपने किसी पे डिपेंड नहीं होना चाहता। तो एट दी एंड पाँच छः साल अपनी सेविंग्स करूँगा, उसके बाद अपनी ऑर्गेनिक में मशरूम farming में, उसमें काफ़ी रिसर्च भी की है। लास्ट टाइम लॉकडाउन में घर में भी थोड़ा काम किया, लेकिन वो एक छोटे लेवल का था जिसको हम मार्केटिंग मार्केट में नहीं ला पाए। लेकिन यहाँ पर अगर वो चीज़ से थोड़ा एक्सपोजर मिल गया, क्योंकि पीएचडी में हमारे सीनियर्स हैं जो एक्चुअली मशरूम पर रिसर्च करते हैं, तो उनसे इंटरेक्शन हुआ और काफ़ी यहाँ पर वर्कशॉप्स होते रहती हैं, for free of cost workshop है कुमाऊँ रीजन और ये गढ़वाल रीजन के लिए हमारी, तो इसलिए काफ़ी बेनिफिट इस कॉलेज से मिलता है, क्योंकि आ, हम सुनते तो सब है चीज़ें कि ये चीज़ हो सकती है, लेकिन उसको करने का तरीका जो एक डायरेक्शन मिलता है वो इस कॉलेज से काफ़ी सीखने को मिलता है हमें एग्रीकल्चर से रिलेटेड।
तो सोर्स ऑफ इनकम आप किस तरीके से देखते हैं कि किसानों की बढ़ा सकता है कोई भी?
इससे मैं आपको एक सक्सेस स्टोरी बता रहा हूँ जो मैंने किसानों के साथ प्रैक्टिकली उसको किया है और उसको उसका रिजल्ट भी आया है। मैं जम्मू में था तो वहाँ पे एक प्रोजेक्ट में मैं करता था काम, तो वहाँ पे soil and water conservation measures का एक प्रोजेक्ट चल रहा था। तो वहाँ पे मैंने विलेज सेलेक्ट किए थ्री और उसमें रूफ वाटर हार्वेस्टिंग स्ट्रक्चर होते हैं जो छत का पानी हम जो है हाँ करते हैं।
संरक्षित करते हैं।
उसके बाद तालाब होता, percolation tank, check dam, recharging pit, ये तमाम स्ट्रक्चर हैं जो मृदा और जल को कैसे बचाया जाए, किस टेक्निक्स के उस पे थे। तो मैंने गांव में पांच पॉली टैंक बनवाया कि बा, बारिश का पानी रहेगा, खेत का पानी खेत में, एक दूसरे खेत का पानी उसमें करके डाइवर्ट, हाँ भाई इसी माना स्टोरेज इसकी एक लाख लीटर की है। तो मैंने बना दिए। पाँच में दो किसान बहुत मेहनती थे, वो दोनों उसको कंटिन्यू करते गए। फिर हमसे कह रहे थे सर आपने तो मेरा सौ मीटर स्क्वायर में बनवा दिया, वो जगह मेरी वेस्ट गई, मैं उसमें सब्जी लगाता था। मैंने कहा उसका भी आइडिया हमारे पास है, तुम इसमें तालाब में पहले ये जो बांस होता है इसको काट के आप सीढ़ी बनाओ, उसमें बना के उसके ऊपर तिरपाल लगाओ, तो आपका इवेपोरेशन भी कम होगा। जो स्टोरेज पानी है, स्टोरेज पानी आपका धूप की वजह से इवेपोरेट होगा तो पानी कम होगा। फर्स्ट हाफ आपका पानी बचेगा, सेकंड बेनिफिट आप उसके ऊपर सब्जी उगाइए, जो सब्जियां फैलती हैं ना तो वो उगाइए, आपका दो बेनिफिट हुआ तो मैंने पांच ट्रायल लगाए, उसमें से दो किसानों ने सही से किया। उसकी इनकम पर मंथ चार से पाँच हज़ार रुपये, साढ़े चार हज़ार रुपये, साढ़े तीन हज़ार रुपये, जैसे सीजन हो, जैसे सब्जी हो, जैसे ग्राहक सेट हो जाए, उस हिसाब से वो प्रति महीने कमा रहा है। और मेरे सक्सेस स्टोरी में जो है उसका नाम भी आया था। तो ये जो किसानी है, देखो इसमें वैज्ञानिक भी, साइंटिस्ट भी पूरी तरीके से हंड्रेड परसेंट दे दे तो भी नहीं फ़ायदा होगा, किसान भी हंड्रेड परसेंट दे दे तो भी नहीं फ़ायदा होगा। जब तक दोनों का सामंजस्य एक बेहतरीन तरीके से रहेगा तब कृषि में जो है बढ़ाव होगा, उत्पादन, प्रोडक्टिविटी, प्रोडक्शन में भी बदलाव होगा। ये मायने रखता कहीं ना कहीं मौसम पर और हमारी मेहनत पर, दोनों का तालमेल जब बैठेगा तब नया रिजल्ट निकल कर आएगा, अदरवाइज कुछ न कुछ डिसएडवांटेज हमको मिलते ही रहेंगे।
तो हमारे साथ पी एच डी एन जो फ्यूचर पी एच डी एन की हम बात कर सकते हैं कि फ्यूचर में पी एच डी एन बनने वाले हैं, तो अब उनसे हम जानते हैं कि उनका कैसे एक इतना बड़ा स्टेप लेने की मैं कहूँगा कि इतना बड़ा उन्होंने टेक लिया, तो वो क्यों आपने पंतनगर चुना?
पंतनगर चुनने का मेन वजह यह था कि एग्रीकल्चर की प्रथम यूनिवर्सिटी है अपने देश की, तो एक ही कहीं ना कहीं मेरे दिमाग में प्रश्न चलता था कि प्रथम एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी, हमारे गुरुजी ने भी हमको एग्रीकल्चर इंटर से मैं पढ़ रहा हूँ इलेवेंथ क्लास से, जो भी टीचर एग्रीकल्चर मुझे पढ़ाए हैं हमारे गुरु भी रहे हैं, मोस्टली सेवेंटी परसेंट पंतनगर से पढ़े हुए थे। तो पंतनगर का मैं बुक में भी पढ़ता था, कोई हल बीज तमाम प्रकार की टेक्नोलॉजी पंतनगर ही डेवलप करता था। तो मुझे लगा कि पंतनगर एग्री, एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी अच्छी होगी, यहाँ पीएचडी करना चाहिए, तो मैंने फिर पंतनगर चुना।
और बाकी हमारे साथ कुछ और युवा चेहरे भी हैं। तो
चीज़ यहाँ पे एक ऐड और करना चाहता हूँ कि उत्तराखंड की भी जो मैंने बात की, हिली स्टेट है, तो वहाँ से पलायन जो मुद्दा चलता है अभी हमारा, तो हेल्थ के लिए, अपने अच्छे करियर के लिए सब लोग नीचे वाले, नीचे वाली तराई को आ रहे हैं। तो ऊपर क्या है ना, खेती का बहुत कम हो गया है। पहले से लोग खुद ख-, खुद अपने लिए खेती करते थे, खाते थे, जो सरप्लस हो जाता था उसको बेच देते थे। लेकिन बोलते पलायन हो रहा है। पलायन एक तो ऐसा है कि खुद अपने, आ, अपने बेनिफिट के लिए करते हैं लोग, लेकिन एक है कि जो विचारों को पलायन हो रहा है ना, वो बड़ी बात है कि वो नहीं होना चाहिए पहाड़ से, मतलब जो सारी जनता नीचे को आ गई, क्योंकि यहाँ भी तो दबाव बढ़ रहा है ना, तो एक सरप्लस रहेगा तो पूरा सही रहेगा।
ये एक बहुत ही मतलब जो ग्राउंड लेवल पे समझ सकता है वही बता सकता है इस चीज़ में।
मेरा और है यूनिवर्सिटी में विद्यार्थी का पढ़ने का एक बहुत महत्वपूर्ण पॉइंट है, उसको डायरेक्शन और रिसोर्सेज, ये दोनों चीज़ें बहुत बेहतरीन टाइम पे मिलती हैं। डायरेक्शन और रिसोर्सेज जिस भी विद्यार्थी को मिल जाता है उसकी दशा और दिशा चेंज हो जाती है, मेरा मानना है। ना तो यहाँ डायरेक्शन की कमी है, ना तो रिसोर्सेज की कमी है। ये दोनों मेरा दो साल बीतने वाला है पीएचडी में, मेरा अनुभव है। यहाँ दोनों चीज़ की कमी नहीं है। एक से एक गुरु हमारे पढ़े हैं ज्ञानी, जिसको जो पूछना हो जाके पूछे। इतनी बड़ी लाइब्रेरी है, जिसको जो किताब इशू करा के पढ़नी हो जाके इशू करा के पढ़े। तो ये दोनों तो बहुत बेहतरीन है। तो मैं मानूंगा कि प्रथम एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी है, ओवरऑल सब कुछ अच्छा ही है।
ओवरऑल अच्छा है। तो यहाँ पे एग्जाम्स की बात कर लेते हैं कि एग्ज़ाम <laughs> एक एग्ज़ाम का हुआ तो देखो हर जगह रहता है, मतलब चाहे वो एग्रीकल्चर हो चाहे कोई हो।
तो जैसे आपने एग्ज़ाम की बात करी, तो जो ये बीच में डेढ़ दो साल रहे हमारे ऑनलाइन वाले, तो उसमें वाकई एक आलस, लेजीनेस थी पढ़ाई में, क्योंकि हमारे पास किताबें रहती थी, एक डर नहीं था जो बिना किताबों के एग्ज़ाम देना और हमारे पास कुछ नहीं आया तो हम किताबें खोलकर देख सकते हैं। कुछ ना कुछ हमारे पास ऐसा था कि दो यहाँ के <laughs> प्रोफेसर्स कैमरे में हमारे साथ अपडेट रहते थे। चीटिंग तो बिल्कुल अलाउड नहीं थी हमें, लेकिन तब भी एक रहता था कि मन में कि सिक्योरिटी रहती थी अपने घर में बैठ के कंफर्टेबल जोन में। लेकिन जब हम फर्स्ट टाइम लॉकडाउन के बाद यहाँ आए और उसके हमने एग्ज़ाम की प्रिपरेशन करी, तो जो ग्रेजुएशन वाली लाइफ थी मास्टर्स में याद आ गई, जो रात को दो दो तीन तीन बजे तक बैठकर हमने एक दिन में, दो दिन में या हफ्ते भर में निपटाया है सारा कोर्स, और सुबह नौ बजे जाकर तीन घंटे का हमारा एग्ज़ाम रहता था, फिर बाद में हमारी टेंशन रहती थी कि कितने नंबर आए ये सब। तो वो चीज़ काफ़ी, वो भी आपने जैसे पहले क्वेश्चन किया था कौन सा सबसे अच्छा पार्ट था, तो ये एग्जामिनेशन हमारे लिए सबसे अच्छा पार्ट था, क्योंकि इसमें जो यूनिटी बनी हम सबकी वो अलग लेवल की थी। यहाँ पर जो है सिनेरियो, यहाँ पर ये है कि देखो अब सब आगे बढ़ने आए हैं, एक आइसोलेशन हो जाता है। ग्रेजुएशन में तो बहुत अपॉर्चुनिटी मिलती है कि स्पोर्ट्स हैं, फेस्ट है, लेकिन मास्टर्स और पीएचडी में हमारे पास ये रहता है कि अब करियर ओरिएंटेड हो जाते हैं कि दिन भर घूमना भी है, लेकिन एट दी एंड हमारी प्रायोरिटी हमारा करियर है। तो यहाँ पर एक चीज़ बेनिफिशियल ये थी कि हमें सीनियर के पास गए ना कभी सर बोलना पड़ा ना मैम बोलना पड़ा, भैया दीदी बोलकर हमारे पास नोट्स आते थे, हमें पढ़ाया जाता था रात को, कोई भी दिक्कत हो, इवन हमारे रूम में पानी ख़त्म है हॉस्टल में, हमारे रूम पे हमें आलस आ रहा पानी लाने का, तो हम बोलेंगे सर हमारे पास दिया हो, इतना तक खाना ऑर्डर कर कर भेज रहे हैं, सब कुछ काफ़ी सपोर्ट करा।
उसके लिए तो ये मुझे भी सर बुला लेते वैसे।
हाँ।
हाँ, मतलब मतलब काम निकलवाना है तो कोई भी सर बन सकता है वो।
वो तो है, लेकिन मेन उद्देश्य है सीनियर जूनियर का। जैसे मान लो कोई मेरा सीनियर है या मैं किसी का सीनियर हूँ, तो सीनियर और जूनियर के एक मेन होता है कि मैं सीनियर हूँ तो जो जो गलती मुझसे हो गई शायद वो मेरा जूनियर ना कर पाए। मेन उद्देश्य तो ये हमारा होना चाहिए कि जो गलती मैंने कर दी अपने एजुकेशन की लाइफ में, वो गलती मेरे जूनियर ना करें, तो समझ लो आपने अपनी गलती को भी बचा दी है, अपने छोटे भाई को बचाया।
ये काफ़ी एक बड़ी बात है उन्होंने कही। हाँ, मतलब
भाइयों का भी सहयोग हमें रहा है काफ़ी एग्जाम में, साथ मिल के पढ़ते थे <laughs> तो इन लोग का भी चलता था।
हाँ, मतलब ऐसा होता है कि जूनियर भी एक आपको अलग तरीके से वाइब लाता है आपके जीवन में और एक तरीके से कॉन्फिडेंस लाता है।
किसी चीज़ को ये ज़रूरी नहीं कि सीनियर ही बेटर सोचेगा, कभी कभी जूनियर भी बेटर सोच जाते हैं। ये क्या बोल रहे हैं, तो सीनियर जूनियर हो तो ये तो मतलब ईयर वाइज हो गया, संजोग है कि आप आगे हो गए हम पीछे हो गए। बाकी कभी कभी जूनियर बहुत अच्छा सोच लेता, सीनियर नहीं सोच पाता है। वो तो दिमाग के ऊपर है कौन कितना बेहतरीन किस टॉपिक के बारे में सोच रहा है ना।
तो अब आखिरी क्वेश्चन ये सोच पे ही ख़त्म करते हैं कि अब आपकी आगे की सोच क्या है, खुद को लेके, यूनिवर्सिटी को लेकर या फिर समाज को लेकर, खेती को लेकर, आप किसी भी चीज़ पे बता सकते हैं कि आपका विज़न या सोच क्या है।
मेन फोकस तो यह है कि अपने अपने प्रोग्रेस के साथ बस देश के लिए कुछ करना है, चाहे अपने फील्ड में हो या उसके हटके farming वगैरह कुछ भी, बस देश के लिए कुछ योगदान हो जाए, वही है मेन।
मेन प्रायोरिटी मेरी रहेगी कि पहले खुद को सिक्योर कर कर और अपने पहाड़ के लिए कुछ करना है। मैं यहीं कुमाऊँ से ही बिलोंग करता हूँ और नाम के हिसाब से जैसे मेरा नाम वैभव पंत है तो ये जीबी पंत यूनिवर्सिटी है, तो ये प्राउड फीलिंग है मेरे लिए और मुझे अपने पहाड़ के लिए ही सबसे प्रायोरिटी में कुछ करना है, फिर मैं आगे एक्सटेंड करूँगा अपनी लाइफ के हिसाब से।
पहले तो खुद को सिक्योर करना है, फिर थोड़ी सी आगे की पढ़ाई की सोचना है अभी फ़िलहाल। और दोस्तों जैसे जैसे ये सारे मेरे फ्रेंड हैं और जैसे मैं कभी ग्रोथ कर जाता हूँ तो इनको भी ध्यान रखना है।
पहले तो सही बात यही है, खुद ही को सिक्योर करना है। माँ बाप ने बहुत साथ दे दिया, आगे भी साथ देंगे, लेकिन अब जो है धन सबसे बड़ा पार्ट जो होता है, धनराशि चाहिए थोड़ी सी कहीं से प्लेसमेंट हो जाए। नहीं प्लेसमेंट नहीं, मेरा वैसे पीएचडी का ही लक्ष्य है, लेकिन यह है कि उसके साथ अगर कोई और, क्योंकि पैरेलली हम चला सकते हैं पीएचडी के साथ, एक बार कोर्स वर्क कंप्लीट हो जाए तो बस यही है कि धनराशि का कुछ ना कुछ जुगाड़ हो तो बस सही है। <laughs>
बात रही एग्रीकल्चर की, तो अब इसमें अपना महत्वपूर्ण टाइम दस बारह साल तो मैंने दे ही दिया है। जब तक जीवन रहेगा दिमाग चलता रहेगा, एग्रीकल्चर से रिलेटेड सेवा की जाएगी किसान की या जो और भी खेती करना चाहेगा। जहाँ मेरी उपयोगिता होगी वहाँ ट्वेंटी फोर आवर अवेलेबल रहेंगे। पहली बात तो ये गई, ये तो करना ही है हमें। दूसरी बात ये करना है कि समाज में अगर कहीं भी आपको लग रहा है कि यहाँ बोल देना चाहिए, गड़बड़ है, वहाँ बोल देना चाहिए इंसान को। आपके चैनल के माध्यम से भी मैं सभी विद्यार्थियों से अनुरोध करूँगा, अगर आप पढ़ाई कर रहे हो, इतनी अच्छी अच्छी डिग्री ले रहे हो, M S C P H D कर रहे हो, ग्रेजुएशन कर रहे हो, और आपको समझ में आ जाता है कि सही है गलत है, अदरवाइज आप तब भी नहीं बोलते हैं कि मेरा कुछ नुकसान हो जाएगा। वहाँ आपका भले नुकसान हो रहा है, लेकिन आपका बोलने का अधिकार है कि हाँ ये गलत है, यहाँ मैं बोलूँगा और आपको कुछ नहीं होगा, ये मैं बता रहा हूँ। हमारे बहुत से विद्यार्थी हैं, साथी हैं, जो अपना रूम बंद कर लेंगे या किसी की कोई बात देख रहे हैं कि हाँ ये गलत है, तब भी उसको इग्नोर करके चल देंगे। ये गलत है भाई, वहाँ आप बोलो, उसको डिफेंस करो, दोनों को समझाओ, सॉल्व कराओ प्रॉब्लम, क्या दिक्कत है। मैं देखता हूँ बहुत श्रेष्ठ, उससे आपकी अपने अंदर एक निखार पैदा होती है कि हाँ आपको भी सोचने की क्षमता होगी कि हाँ दो बंदों के बीच ऐसा हुआ। तो मेरा ओवरऑल एम है कि लाइफ टाइम समाज की भी सेवा करूँगा। एक मेरा टाइम थर्टी परसेंट मैं समाज में दूंगा, ये मेरा एक दिली इच्छा है। और मैं टाइम समाज में अपने टाइम से काट के निकालूंगा, ऐसा नहीं बचा हुआ समाज में दूंगा। पहले समाज को टाइम दूंगा, फिर और काम होंगे, और समाज में अपने स्पेशलाइजेशन के साथ जुड़ा रहूँगा।
जी, तो ये काफ़ी बढ़िया, मतलब हमें एक मोटिवेशन मिलता है यहाँ के पंतनगर यूनिवर्सिटी के छात्रों से कि वो किस तरीके से समाज को देखते हैं, किस तरीके से देश को देखते हैं। और सबसे पहले जो आखिर में उन्होंने बोला भी कि वो समाज को पहले प्रायोरिटी देना चाहते हैं अपने आप से, खुद से, जो कि बहुत महत्वपूर्ण है, खेती किसानी हो या किसी और फील्ड में। अगर आप युवाओं को देखें तो वो देश की शान जब ही बनेंगे अगर वो समाज को, हमारे देश को पहली प्रायोरिटी देंगे और वो ये देखेंगे कि यहाँ पे क्या समस्याएं हैं और उसका कैसे हम समाधान ला सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही। खेती किसानी से हम जुड़ी हुई या फिर हम पंतनगर यूनिवर्सिटी में छात्रों से और भी बात करेंगे। ऐसी चर्चाएं हमारी पूरे सालों साल होती रहेंगी जिन पर हम जानेंगे कि यहाँ के जो छात्र हैं वो किस तरीके से कंट्रीब्यूट कर रहे हैं खेती किसानी को। तो आज के लिए इतना ही, और हमारे यूट्यूब चैनल को आप सब्सक्राइब करना ना भूलें। और आप जहाँ पर देख सकते हैं अलग अलग वीडियोज़ और हमारे सेक्शंस में जिसमें हम डेवलपमेंट से लेकर उनकी समस्याओं से लेकर कैसे उनका समाधान हो, इस पर आपके लिए वीडियोज़ लाते रहेंगे।
Kisan of India के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए नीचे दिया हुआ सब्सक्राइब बटन दबाएं और किसान ऑफ इंडिया से जुड़े सभी अपडेट्स को पाने के लिए बेल आइकॉन दबाना ना भूलें।